ग्राम पंचायद छडोल के अंत्रगत जामली में एक ससुर ने किसी बात को लेकर अपनी ही बहु को बेरहमी से पीट डाला जिससे महिला काफी घायल हो गई है और उसके शरीर पर काफी चोड़े आई हैं आपको बता दें कि ये मामला कल शाम के समय हुआ जब उसका ससुर शराब के नशे में धुत था और घर पर किसी बात को लेकर उसने अपनी बहु से शराब के नशे में बहस करने लगा और धीरे धीरे मामला काफी बढ़ गया और उसने किसी तेज हत्यार से बहु के सिर पर मार जिससे बहु को काफी चोट आई शोर को तुन कर स्थानिय महिलाओं ने मौके पर पहुँचकर उसके चंगुल से शुडाया और 108 की सहायता से जिला अस्पताल पहुँचाये गया आपको बता दें कि पिछले वर्ष महिला के पती की मोद एक दुरखटना में हो गई थी और महिला अपने दो छोटे छोटे बच्चों को पाल रही थी लेकिन रोजाना उसका ससुर उससे शराब पी कर मार पीट करता था नहीं पीडित महिला ने बताया कि उसका ससुर शराब पी कर दो तिन दिनों से उसके साथ मार पीट कर रहा था और शाम के समय उसके घर पर गाउं की महिला उससे बातचीत करने आई हुई थी जिसको लेकर उसका ससुर भड़क उठा और उसे घर से जाने के लिए कहने लगा जब उसने मना किया तो उसके ससुर ने उसके सिर पर उसे बाहर निकाल कर किसी चीट से मार दिया जिसके बाद उसे कोई पता नहीं कि उसे अस्पताल कौन लेकर आया पिरित महिला ने बताये कि पुलिस के द्वारा उसका मेडिकल करवाय जा रहा है नहीं पुलिस बिलासपुर ने महिला के ब्यान पर मारपीट को लेकर मामला दर्च कर लिया है और उसके ससुर के खिलाफ कारवाय चारी है और ससुर में पिटा है मुझे ऐसे इस रहा पिके बस ऐसे इस रहा पिये था दो तिन दिन से लड़ने लगा थे मेरे साथ मैं घास कार में गई थी जब एक हमारे गाउं की आई थी हमारे घर में और उसको बोला कि उसको बाहर निकाल उसको बोला nga निदे मेरी कमरे में आई टोसमें तूसने मुहां बाद वामे मेरे सर में मार दी। जिर मुझे कुछ पढ़ नगा कि में काहें हूँ काहें कि अज जिक्या हुआ हुआ कि अभी तक पुलिस ने यह कर वैए कि भरक्रतितल रपतां होना है। झाल झाल